हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel. Friends, आज मैं बहुत ही खूबसूरत, बहुत आसान सा बुनाई डिज़ाइन लेकर आई हूँ बिगिनर्स के लिए। ये हमारा पैटर्न दो दो फंदों में बनेगा। इस तरह से इसमें हम फंदे डालेंगे। दो फंदे हम स्टार रखेंगे स्टिच के लिए और दो दो फंदों में हमारा डिज़ाइन बनकर आएगा। तो two plus two plus two इस तरह से फंदे लेंगे इसमें, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए। तो ये हमने नीचे से बॉर्डर बना लिया है। बॉर्डर बनाने के बाद अब इसके ऊपर से हम स्टार्ट करेंगे अपना रिपीट पैटर्न। तो ये जो पैटर्न मैं बनाऊंगी, ये पैटर्न हमारा सिक्स रो में कंप्लीट होगा बनकर। तो वही छः सिलाइयाँ सिक्स रो आपको बार बार रिपीट करनी है। तो जो मैं बताऊंगी उसे आप पूरा ध्यान से देखिएगा, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा। छः सिलाइयाँ जो मैं बताने जा रही हूँ, क्योंकि वही बार बार आपका ऊपर से रिपीट होता जाएगा। तो यहाँ से हम फर्स्ट रो राइट साइड से स्टार्ट करेंगे पैटर्न बनाना। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हो, मेरे चैनल पर पहली बार आए हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। इस तरह से आपको नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अब यहाँ पे हम बनाएंगे एक फंदा स्लिप करेंगे फर्स्ट रो में राइट साइड से। यहाँ पे फ्रेंड्स ध्यान से देखिएगा। अब ऐसे ही एक एक फंदे करके फ्रंट लुक से सारे फंदे ऐसे सीधा हम बना लेंगे। ऐसे ही सीधा बनाएंगे सारे फंदे। ये हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो है। बहुत ही आसान है बुनाई डिज़ाइन और आपको बहुत ही खूबसूरत लगेगा बनने के बाद। आप इस पैटर्न को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अब इस तरह से हम सारे फंदे फर्स्ट रो राइट साइड से सीधा फ्रंट लुक से बुनकर कंप्लीट करेंगे। ये हमने कंप्लीट कर लिया। ये देखिए, अब हम बनाएंगे रॉन्ग साइड से दूसरी सिलाई, सेकेंड रो, तो एक फंदा हम स्लिप करेंगे। अब ऐसे ही ना सारे फंदे एक एक फंदे करके पर्ल वाइज ऐसे हम बुनाई कर लेंगे। सारे फंदे ऐसे ही बुनेंगे इस तरह से। सारे फंदे रॉन्ग साइड से दूसरी सिलाई में उल्टा उल्टा बनाएंगे। दो सिलाइयाँ नीचे से, आ, जब हम सिक्स रो बनाएंगे ना तो दो सिलाइयाँ हमारी ऐसे ही बनेंगी उल्टा सीधा। ये उल्टा उल्टा बुनकर हम कंप्लीट करेंगे।
ये हमारा दो सिलाई कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे फ्रेंड्स स्टार्ट करेंगे बनाना थर्ड रो राइट साइड से। तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा क्योंकि पैटर्न हमारा अब यहीं से स्टार्ट होगा बनना। तो एक फंदा हम ऐसे ही स्लिप करेंगे। अब यहाँ पे हम एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा ऐसे सिलाई पे लपेटेंगे और दो फंदे लेकर एक साथ बैक लुक से एक बार ऐसे सीधा बना लेंगे। देखिए इस तरह से सीधा बनाएंगे। फिर हम ऐसे सिलाई पे धागा लपेटेंगे ऐसे और बैक लुक से दो फंदों को हम ऐसे एक करेंगे। देखिए फिर सिलाई पे धागा लपेटेंगे और इन दोनों फंदों को ऐसे ही बैक लुक से एक करेंगे। यही दो फंदे ना हमारे बार बार रिपीट होंगे। सिलाई पे धागा लपेटेंगे और बैक लुक से दो फंदों को ऐसे हम एक करेंगे। देखिए ऐसे ही हम फर्स्ट रो थर्ड रो में सारे फंदे ऐसे बुनकर कंप्लीट करेंगे। बैक लुक से दो फंदों को हम ऐसे एक करेंगे। देखिए फिर हम सिलाई पे धागा लपेटेंगे और दो फंदा लेकर ऐसे एक साथ बनाएंगे, क्योंकि ये जो हमने सिलाई पे धागा लपेटा ना तो एक फंदा ये हो गया और दूस, दो, दूसरा फंदा, ये दो फंदे जब एक साथ बनाएंगे तो दो फंदे का फिर हमारा दो फंदा ही बनेगा। फिर सिलाई पे धागा लपेटेंगे और बैक लुक से ऐसे सीधा बनाएंगे। फिर सिलाई पे धागा लपेटेंगे और बैक लुक से दो फंदों का हम एक करेंगे। अब लास्ट में एक फंदा इस स्टिच को सीधा बना लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ना पैटर्न हमारा इस तरह से बनकर आएगा। अब रॉन्ग साइड से फोर रो, तो फ्रेंड्स जो हमारी फोर रो है ना, चौथी सिलाई, इसको हम ऐसे ही उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लेंगे सारे फंदे। ये हम नीचे से ऐसे ही बुनेंगे इस तरह से। ये देखिए तब ये हमारा जाली अच्छे से बनकर आएगा। इस तरह से ऐसे बनाएंगे उल्टा, सारे फंदे उल्टा बना लेंगे। जितने भी फंदे हैं ना सारे फंदों को ऐसे ही पर्ल वाइज स्टिच कर लेंगे। ये हमारी चौथी सिलाई है, फोर रो। ये हमारी चौथी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हम आते हैं राइट साइड से फिफ्थ रो। तो ये देख सकते हैं ना पैटर्न इस तरह से बनकर आएगा। अब हम फिफ्थ रो बुनेंगे, एक फंदा ऐसे स्लिप करेंगे। अब यहाँ पे ये जो फंदा जाली से हमारा फंदा बना है ना, ये फंदा हम ऐसे सीधा बनाएंगे। एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी साइड लाएंगे और इस फंदे को हम ऐसे उल्टा बनाएंगे।
फिर धागा पीछे करेंगे, जाली वाला जो फंदा है ना इसको हम सीधा बनाएंगे और धागा अपनी साइड लाएंगे, इसको उल्टा बनाएंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, ऐसे ही बुनकर कंप्लीट करेंगे। एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। ये हमारी फिफ्थ रो है। ऐसे ही एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। यहाँ पे फ्रेंड्स ये हम फिफ्थ रो बुनकर इसी तरह कंप्लीट करेंगे, एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा। तो ये हमारी पांचवी सिलाई बनकर कंप्लीट हो गई है। ये देखिए पैटर्न हमारा इस तरह से बनकर आएगा। अब हम आते हैं रॉन्ग साइड से सिक्स रो। सिक्स रो ऐसे ही एक फंदा स्लिप करेंगे और धागा पीछे ही रहेगा, एक फंदा हम सीधा बनाएंगे। धागा अपनी साइड जो जैसा दिख रहा है ना वैसा ही बनाएंगे। ये उल्टा दिख रहा है तो इसको उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे इसको सीधा बनाएंगे, फिर से इसको उल्टा बनाएंगे। ऐसे ही जैसे आगे की साइड से हमने बुना था वैसे ही रॉन्ग साइड से भी बुनेंगे, बैक साइड से भी दो, एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा, ऐसे ही सारे हम बना लेंगे सिक्स रो में। इस तरह एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर से एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। जैसे हमने आगे की साइड से बनाया था वैसे ही रॉन्ग साइड से सिक्स रो बनकर कंप्लीट होगा। ये देखिए अब पैटर्न हमारा ना कुछ इस तरह से बनकर आएगा। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। अब इसके ऊपर से फिर से मैं आपको एक बार रिपीट करके दिखा देती हूँ कि पैटर्न हमारा फिर से अगला पैटर्न कैसे रिपीट होगा। तो बनकर बहुत ही खूबसूरत लगेगा। एक फंदा स्लिप करेंगे और सारे फंदे ऐसे हम सीधा बनाकर कंप्लीट करेंगे। दो सिलाइयाँ हमें फिर से वैसे ही बनानी है। फर्स्ट रो हम फिर से रिपीट कर रहे हैं तो सारे फंदे सीधा बनाकर कंप्लीट करेंगे, फिर रॉन्ग साइड से उल्टा बनाकर कंप्लीट करेंगे, फिर थर्ड रो से हमारा ये पैटर्न रिपीट होगा। तो फ्रेंड्स ये पैटर्न बहुत ही आसान है बनाना और बहुत खूबसूरत लगता है बनने के बाद, क्योंकि बहुत ही छोटा-छोटा पैटर्न है। इसको आप लेडीज जैकेट, cordigan, बच्चों के sweater में अप्लाई कर सकते हैं, मफलर, scarf बना सकते हैं, क्योंकि ये जाली वाला पैटर्न है। अब ये देखिए ये हमने फर्स्ट रो बना लिया है। अब इसके ऊपर ऐसे ही दो सिलाइयाँ बुनेंगे, फिर यही पैटर्न हम रिपीट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने बनाकर दूसरे कलर में भी रख लिया था, ये देख लीजिए ये पैटर्न हमारा इस तरह से बनकर आएगा।
ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है और बहुत ही आसान है जाली वाला पैटर्न। देखिए कितना खूबसूरत बनकर आया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो और बताने का तरीका तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लास्ट में एक और वीडियो में मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching my video.